नई सुबा के इंडिपेंडिट लिविंग प्रोग्राम के किचन टिप्स के साथ मैं हूँ आशा एहमद आज हब आपको ठोमैटो फ्यूरी बनाना सिखाएंगे ठोमैटो फ्यूरी बनाने के लिए आपके पास होने चाहिए ठोमाटर दो किलो और अब हम इसको बनाने का तरीका सीखते हैं दो किलो टिमाटरों को धो कर स्ट्रेणर में रखके अच्छी तरह से खुश्क करने इसके बाद एक खुश्क पतीले को चूले पे चड़ा दें दर्मियानी आज पर इसमें ये सारे टिमाटर डाल दें जब टिमाटर इतने पक जाएं कि इसका पानी अलता हो जाए और इसके छिलके अलता हो जाएं तो आप इसको स्ट्रेणर में डाल कर इसका एकसेस वाटर निकाल दें इसके बाद अब आपने क्या करना है कि इसको अच्छी तरही करें जब तक कि यह गाड़ा पेस्ट की तरीकर के ना तैयार हो जाए अब इस पेस्ट को थंडा कर लें और छोटी-छोटी थैलियों में भर कर फ्रीजर में फ्रीज कर लें जब आपको खाना बनाने के दोरान टोबेटो पेस्ट की जरूरत हो तो इसको निकालके आप सालन में डालकर आसानी से सालन तैयार कर लें इस तरह आप आसानी कोई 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 कोकिंग कर सकते हैं अब तक के लिए इतना ही अगली टिप के साथ दुबारा हासिर होंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिस